वो हैक्टी माई तो प्रेंड वेल्कम बैग टो अक्टीम in तो फ्रेंडश हम जो है वो गुलाम वंस स्य रिलेट nous कर रहे थे तो गुलाम बंस में डिवाइड था तो उसमें हम सबसे पहले गुलाव उसके बारे में यहां पर पढ़ रहे थे तो फ्रेंच पिसले वीडियो में हम कुतबुद्दीन आइबक से रिलेटेड कोईशन कर लिये थे और आज हम कोईशन करने वाले हैं आराम सा से रिलेटेड और इल्टुत किये थे तो देखिए फ्रेंच सबसे पहला कोईशन है कुतबुद्दीन आइबक के पुत्र का क्या नाम था तो ये इनका नाम था आराम सा देखिए नेश्ट कोईशन यहां पर आराम सा कितने महीने तक सिंहासन पर रहा तो अभी हमने आपको बताया ये आठ महीने तक सिं तो आरामसा के बाद इनको ही गद्दी मिली थी यानि ये सिंग्हासन पर वैठे थे तो आप देखिए यहां से उनके जो है आरामसा की मृत्यु के बाद इल्तूत्मिस का इस्टार्ट होता है मतलब इनका राज इस्टार्ट होता है तो आप देखिए यहाँ पे गुला मौंस में हम इलतुतमिस के बारे में पढ़ते हैं तो इनका फ्रेंट जो कारेकाल था ये 1211 से 1236 भी तक था तो यहाँ पे कुछ पॉइंट देख लीजिए यहाँ पे इलतुतमिस का बच्पन का नाम अलतमस था और इलतुतमिस का पूरा नाम समसुद्दीन इलतुतमिस था इलतुतमिस के पिता का नाम इलम खा था जो की इलबरी तुर्क जनजाद का सरदार था यानि फ्रेंड्स इन्ही के नाम पे यानि जैसे ये इलवरी तुर्क है न तो हमारा जोग ये गुलाम वंस है इसको हम इलवरी तुर्क के नाम से भी जानते हैं अगर कभी भी आपसे यह आ जाए मतलब गुलाम वंस की जगह इलवरी तुर्क आ जाए तो भी आप कन्फ्यूज नहीं हो ना गुलाम वंस को ही इलवरी तुल्क के नाम से भी जाना जाता है और इसी को फ्रेंड्स गुलाम वंस को ही हम मामलूक वंस के नाम से भी जानते हैं किस नाम से जानते हैं मामलूक वंस क्या फ्रेंड्स हमारा मामलूक माम लूक वंस के नाम से ही हम गुला वंस को जानते हैं अब यहां पर देखे इल्टूतमिस समसी वंस का था तो इतना point हम देख लेए तो सबसे पहले चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं सुल्तान बने से पूरव इल्टूतमिस कहां का सुवेदार था तो ये फ्रेंट्स बदायू के सुवेदार थे नेसे देखिए इल्ट उत्मिस कब गद्धी पर बैठा तो अभी हमने देखा उनका कारिकाल 1211.20 से 1236.20 तक था तो यहाँ पर देखिए फ्रेंट्स 1211.20 अब देखिए यहाँ पर आता है निवकित में से दिल्ली का पहला प्रभुता संपन्य सुल्तान कौन था तो यह थे फ्रेंट्स इल्ट उत्मिस कौन थे यह थे फ्रेंट्स इल्ट उत्मिस अब यहाँ से देखिए फ्रेंट्स यह सब जितना भी हम कर रहे हैं यह सारा ही मतला previous year question है तो यहाँ पर देखिए friends दिल्ली सल्तनत का पर्थम वैधानिक सुल्तान कौन था तो यह भी इल्टुत मिस थे यह देखिए यह पूछा गया है UPPCS में तो यहाँ पर देखिए friends निम्लिखित में से इल्टुत मिस के राजिकाल में सल्तनत की राजधानी क्या थी तो friends इनके समय में सल्तनत की राजधानी दिल्ली थी तो इसको आप याद रखना अब यहाँ पे देखिए नेश्ट क्वेशन है हमारा सल्तनत के निम्लिकी सुल्तानों में से किसने अपनी राजधानी दिल्ली अस्थाना अंत्रित की थी तो दिल्ली को सबसे पहले राजधानी बनाने वाले वो थे इल्तुत्मिस इल्तुत्मिस कौन थे कुदबुद्धीन एबक के दामात थे और आरामसा कौन था पुत्र थे तो इसको भी आप ध्यान लखना ये भी देखिए यूबी पीचेस का क्वेशन है अब यहाँ पे देखिए फ्रेंट्स नियमित मुद्रा जारी करने वाला और दिल्ली को अपने सामराज की राधानी घोसित करने वाला दिल्ली का पर्थम सुल्तान तो अभी इसको हमने पढ़ा इल्टुत्मिस था अब देखें फ्रेंट्स इल्टुत्मिस ने एक टंका जारी किया था चादी का सिक्का था ये था टंका इसको जारी करने वाला मद्धिकालिन सासक कौन था इल्द उत्मिस तो आप सारे पॉइंट को नोट कर सकते हैं एक जगा पे ताकि आप इसको याद रख सकते हैं देखिए फिर वही क्वेशन है सल्तनत के दो परमुख सिक्को टंका और जीत चादी का टिंका यानि चादी का जो सिक्का था टंका इसको चलाने वाना परफम सुल्तान कों था इल्द उत्मिस था इसलिए आपसान में आपको इल्द उत्मिस दिखाई दे रहा है तो आप अलग-अलग एकजाम में पूछा गया है देखिए इस और एस एस में यूपी लोवर में पुछा गया है और यह जो है एससी सीजियर में तो अलग-अलग एकजाम में यह किस किस तरह से क्वेस्चन मतलब बनाया है उसको आपको यहां पर दिखाया जा रहा है अब देखें टंकों पर टकसाल नाम का अंकीत करने की प्रथा का प्रारम किसने किया था तो य यानि ऐसा अस्थान जहां पर सिक्के चापे जाते हैं जहां पर सिक्के बनते हैं उसी को टकसाल बोला जाता है तो टंकों पर टकसाल का नाम यानि जहां पर बनते थे उसी का नाम अंकीत करने वाले प्रथा का प्रारम इल्दूत मिश्चन ने किया था यह देखें यहां प पूछ रहा तो यह भी चलवाने वाने को थे इलतुतमिस थे यहां पर देखे फ्रेंड्स नेस्ट हमारा ख्वाजा मुईनुद्दीन चिस्ती की दर्गा को किसने बनवाया था तो यह याद रखना इलतुतमिस ने बनवाया था उल्मौमिंग की उपादी इल्दूतमिस ने लिया था और देखिए लाक वक्स हमने आपको कल बताया था लाक वक्स की उपादी कौन लिये थे कुत्बुत दीन आयबक लिये थे तो इसको भी आप ध्यान रखना अब देखिए हाँ पर फ्रेंट्स मध्यकालिन सासक में भारत में सरपर्थम इक्ता प्रारम किसने किया था इक्ता प्रडाली का प्रारम किसने किया था इल्दूतमिस अब ये इक्ता प्रडाली क्या है फ्रेंट्स सायनिक सहायता के रूप में दिया गया जमीन का एक टुकड़ा होता जिसे हम इकता बोलते हैं इकता क्या है जिसे मान लीजे आप हो और आपका कोई एक दोस्त है अब आपको कहीं पर भी युद्ध करने जाना है तो आप अपने फ्रेंट्स से बोलेंगे कि मेरे साथ तुचल मतब युद्ध करने तो आपको फ्रेंट्स आपसे पूछेगा मैं चलूँगा लेकिन मुझे बदले में क्या मिलेगा मेरा क्या फायदा होगा तो आप बोलेंगे कि मैं जो है अपने जमीन का एक टुकड़ा तुमको दे दूँगा यानि साइनिक सहायता के रूप में दिया गया जमीन का एक टुकड़ा क्या होता है इकता होता है तो इस प्रडाली की शुरुआत इल्टुतमिस ने किया था यह देख लिजए लग लग किस इतिहासकार ने इल्टुतमिस को भारत में मुस्लिम राजी का वास्तिविक संस्था पकमाना है तो इसको भी आप ध्यान रखना तो देखिए Friends Next Question है हमारा किस इतिहासकार ने सुल्तानों में लिखा कि इल्तुतमिस सभी गुलाम में महान था तो ये किसने कहा है Sorry Friends ये कहा है बूल जले हेगने किसने कहा है बूल जले हेगने अब देखिए यहां पर Friends एक Question है कि सुल्तानों में से संतान नहीं था इसमें से कौन था झो इलतुत उत्तिन का किया था या शुरी फ्रेंस यह उनका उत्तरा-धिकारी था उत्ता-धिकारी लेकिन जब इलतुत्मिस नहीं रहते हैं तो उनके जगह पे रजिया जो यह करती है सासन वहाँ पे रजिय कौन है ये इलतुतमिस की बेटी है और रुकनुद्दीन फिरोज मुझनुद्दीन बहरामसा ये उनके पुत्र है तो इसको आप ध्यान रखना अब देखिए यहाँ पे एक क्वेशन है कि भारत अरब नहीं है इसे दारुल इसलाब में परिवतित कना ब्यावहारी ग्रूप से संभव नहीं है यहाँ कथन किस से जुड़ा है ये किस ने बोला था इलतुतमिस ने अब देखिए दिल्ली का कौन सुल्तान मंगोल नेता चंगेज खान का समकालीन था तो ये इलतुतमिस अब यहाँ पे नेक्ष्ट देख लिजे फ्रेंस चंगे मंगोलों ने भारत में किसके समय में आक्रमड किया था तो यह था फ्रेंस इलतुतमिस अब यहाँ पर देखिए नेस्ट कोईसन हमारा गुलाम का गुलाम किसे कहा जाता है अब यहाँ पर इनको गुलाम का गुलाम क्यूं बोले जाता है यह तो खैर इलतुतमिस थे लेकिन यहाँ पर देखिए फ्रेंस सबसे पहले जो कुत्बत दीन अइबक थे वो मुहम्मद गुरी के गुलाम कौन ते खुट विजे इनके गुलाम हुए पिर इनके गुलाम जो कुटबदीन ऐबक थे वो मुहम्मद गोरी के गुलाम थे और फिर ये इलतुत मिज्जो थे ये कुटबदीन ऐबक के गुलाम थे इसलिए इनको गुलाम का गुलाम कहा जाता है अब देखे फ्रेंट्स पर्थम इलवरी सासक कौन था इलवरी सासक क्यों क्योंकि इनके प यहां पर देखिए सुल्टान इल्दूतमिस के सासनकाल में नयायचाने वाले बैक्तिकों क्या पहनना है था वह था लाल dread जो कि यहां पर देखिए कुटूब मिनार किस्प्रसीस ठासक न super किय था अब इसका कांसेप समझे है इसको हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था जोहारा कुटुब मिनारा फ्रेंड्स वह पांच मंजिला इमारत है यह एसे करके यह 5 बंजिल है फ्रेंड्स तो यहां पर देखिए यह जो इसका फर्स्ट है यह कुट बुद्दीन एबक ने बनवाया था और यह किसने बनवाया था इल्दूत मिसने बनवाया था था फिरोज सा तुगलक ने तो इसको आप ध्यान रखना ये पॉइंट कुत्व मिनार के बारे में तो यहां पर पूछा किस प्रसिज साथंग ने पूरा किया था तो पूरा किया था एल्दूतुमिस ने स्टार किस ने किया था खुदवुद दीन आवख कने पुनर ने मुनास्स किस ने करा पुरसा तुगलक ने अब यहां पर देखिए कि स्ँल्दान ने मिनहाज और इसामी जैसे बिद्वानों को राजाश रत दिया तो ये थे प्रेंड्स कुद्वुद्दीन आइवक ने दिया था मिनहाज और इस्वामी जिसे विद्वान को राजा सरे अब यहाँ पर देखें मिनहाज उस सिराज किन सासकों का समकालें था तो यह फ्रेंट्स दास वंस यानि जिसको दास मिंस कहाता है गुलाम यानि दास वंस या गुलाम वंस या मामलुक वंस या इलवरी तुर्क तो आप सारा इनाम ध्यान रखना इसलिए मैं आपको बार बार बता रही हूं ताकि आप इसे भूले न अब यहाँ पर देखें फ्रेंट्स नेश्ट हमारा तबकात ए नसीरी के लेखा कौन है तबकात ए नसीरी इसके लेखा कौन है मिनहाज उस सिराज जो यह किसके मिनहाज उस सिराज इनकी पुष्टक कौन है तबकात ए नसीरी तो यह देखिए अलग अलग एक्जाम में यह पूछा हुआ है तो यह बहुत ही इंपोर्टेंट है इसको ध्यान रखना आप देखिए फ्रेंट किस इस भी को बानियान जाते समय इल्टुत मिसकी मृत्तिव इनका सासानकाल कब से कब तक था 1211 से 1236 या इसमें इनकी मृत्तिव हो गई देखिए 2072 सत अस्थल में इसकी कब्र है तो फ्रेंट इनकी कब्र को जो है वह कुतुब मिनार में ही मतलब इनको कुतुम मिनार में ही दफना गया था यानि इनका जो कबर है वो कुतुम मिनार में ही है तो फ्रेंस अब नेश्ट देखिए यहां से हम सुल्ताना रज्या के बारे में नेश्ट वीडियो से देखेंगे क्वेश्चन तो इस वीडियो में फ्रेंस यही तक तब तक के लिए all the west मिलेंगे अपने next वीडियो में be happy be